मुल्टिन के शिरुवात में सबसे पहले बात करते हैं मद्यपरदेश के जबलपूर की जहां शोहदों ने दिन दहाडे एक लड़की के अपहरेन का प्रयास किया जिससे यह साफ है कि अब महलाएं खुद को सुरक्षित नहीं समझती मद्यपरदेश के मुख्या शिवराज भले ही महिला सुरक्षा की बात करते रहें पर हकीकत तो यह है कि प्रदेश महिला संबंदी अपराधों के लिए नमबर वन बनता चारा है जहां महलाएं खुद को सुरक्षित नहीं समझती ऐसा ही एक मामला जबरबूर में बेखने को मिला है जहां शोहदों ने दिन धाड़े एक लड़की का अफरन का प्रयास किया दरसल पीड़ता जब अपने घर लोट रही थी तब कुछ शोहदे लड़की का पीछा करते हुए आये और लड़की को जबरन आटो से उतार लिया आटो वाले के विरोध करने पर शोहदों ने आटो की चाबे निकार ले इस दुरान लड़की ने कई बार पुलिस साहता केंदर पर कॉल किया लेकिन घंटो चले दमाशे के बार भी पुलिस नहीं आई घर्ड़की सूचना पर पहुंचे पीड़ता के पिता के साथ भी शोदों ने जब कर माल पिट की और धमकी देते हुए भाग निकले दो लड़की आये उन्होंने मेरा रास्ता रोका और आप इसको लेके जाओगे तो तुम लोग को मारूंगा मैं तुमको और उनको बहुत गंदे-गंदे अब यूजिंग वर्ट यूज किये में दूसरे ओटो से अर्वाइप में गई वहां पर उन लोगों ने उसको बोला कि आगर आप इसको लेके जाओगे वहां मी साथ बद तमी बकूनaborत कि आप नहीं जाओगी तो भी उसकी रिक्वेश बोले कि मैटम, फ्लीज आप उतर जाओ आईए मुझे अपने पापा को बुलाना पड़ा, मेरे पापा ने हाथ पकड़ा, तो मेरे पापा को हाथ उठाया, उनके हाथ पे चोटा आई है, नाक पे चोटा आई है, और यहां तकी जान से माननी की धमकी भी दिया मुझे यह नहीं पता है, वो लोग कौन है, कहां की है, मैं नहीं जानके लोग तो क्या आपका आपरण वगेरा करने की कोशिश्ची हो लोगों हो सकता था, वो अपरण भी कर सकते, जब आप लड़की को बीच रोट पर रोक रहे हो, तो क्या वरुसा आपरण भी कर ले उसमें कारवाई की जा रही है, और घटना के बारे में लड़की आटो में जा रही थी, तो दो रड़कों ने उसका आटो रुखवाया, और उसको आटो बाले से बोला, इनको उतार जीचे, फिर उसने अपने पापा को पोन लगाया, पापा वहां पर आए उसके, और इन जा प्रिमार कुध हो